नमस्कार, मैं Sunil Verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर। आप सभी को गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है इस current affairs की क्लास में, जहां पर हम बात करते हैं प्रत्येक दिन के महत्वपूर्ण current affairs की खबरों पर। और ये जो current affairs की खबरें हैं इनको इस तरह से तैयार किया जाता है जिससे यह आपकी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी तैयारी को आगे बढ़ा सके। Current affair सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ना नहीं होता, यह इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू देखकर और उनको अंडरलाइन करना नहीं होता। Current affairs को अगर हमें अच्छे से तैयार करना है तो हमें क्या करना होता है, current affairs के टॉपिक को हमें जीएस या स्टैटिक पोर्शन जो हमारा जीएस का है उससे इंटरलिंक करना होता है, जिससे टॉपिक क्या हो सके, अपडेट हो सके और नई चीज़ें, नए डायमेंशन हमारे विकसित हो सके। तो यही प्रयास मेरी क्लास में किया जाएगा। आप सभी का स्वागत है, आप सभी को गुड इवनिंग। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां पर हम इस समय बात करते हैं द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस की महत्वपूर्ण मुद्दों और खबरों पर, एडिटोरियल पर, और हमारा उद्देश्य होता है टॉपिक पर बेहतर अंडरस्टैंडिंग विकसित करना। जब इस प्रयास से आप गुजरेंगे कुछ दिन तो आप प्री और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी तैयारी क्या होगी, काफ़ी बेहतर होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा प्रयास ये होता है कि जो आपको इंग्लिश के न्यूज़पेपर का डर बना रहता है, उसके जो टॉपिक आते हैं, उसका जो कंटेंट होता है, वो जो थोड़ा सा आपके अंदर डर पैदा करता है लैंग्वेज के आधार पर या समझने के स्तर पर, उसको आसान किया जाए। इसलिए जब आप मेरे क्लास में बने रहेंगे तो आप देखेंगे टॉपिक पर आपकी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी बेहतर होगी। आज हम तीन टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। पहला है आ, कार्बन मार्केट के विषय में बात करेंगे। दूसरा जो टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे आ, जो है कि डाटा प्रोटेक्शन बिल के विषय में, समझेंगे कि आखिर ये डाटा प्रोटेक्शन बिल क्या है जो चर्चा में बना हुआ था। तीसरा मिग 21 बाइसन के विषय में बात करेंगे। ये मिग 21 काफ़ी दिनों से हम इसको लेते हैं, लेकिन जब तक यहाँ पर पहुँचते हैं क्लास लंबी हो चुकी होती है, इसको हम लोग छोड़ देते हैं। तो अगर आज ये नहीं हुआ तो इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, आप लोग इसको पढ़ लेंगे, इससे चीज़ें कवर हो जाएंगी, ठीक है। चूँकि बात ये होता है कि टॉपिक को हमें समझना होता है तो उसमें समय लग जाता है, ठीक। अब ये टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो आप में से बहुत से लोगों की जिज्ञासा मेरे विषय में जानने की हो सकती है। तो मेरा नाम Sunil Verma है, मैं पिछले आठ वर्षों से मुखर्जी नगर दिल्ली के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूँ। यहाँ पर मैंने ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड में पढ़ाया हुआ है। तीन लाख से अधिक स्टूडेंट को गाइड कर चुका हूँ। और जो एक्सपीरियंस है इसका आप लाभ उठा सकते हैं। कैसे उठा सकते हैं? इस टेलीग्राम चैनल से जुड़कर उठा सकते हैं। जब आप इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे तो इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे ये फ़ायदा होगा कि आप यहाँ पर मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं कभी भी कोई कोर्स लेने के लिए, ठीक है।
जब आप कोर्स लीजिएगा तो जो सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है वह देना होता है रेफरल कोड। ये मेरा रेफरल कोड है, जब आप इसको यूज करेंगे तो इसी से आपको डिस्काउंट प्राप्त होंगे, ऑफर प्राप्त होंगे और साथ ही साथ आपको मेरा गाइडेंस प्राप्त होगा। तो अगर आपको लगता है कि मुझे आ, हमें सुनील सर का पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो इस कोड का विशेष ख्याल रखिएगा। जब आपके पास अनअकैडमी का कॉल आए Subscription के लिए तो उनसे बोलिएगा हमें इसी रेफरल कोड के माध्यम से आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर फिर से इस रेफरल कोड को देख लीजिए, यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक कोर्स की फ़ी डिटेल दी गई है। ये फ़ी भी हाइक होने वाली है, बढ़ने वाली है। तो अभी आप क्या कर सकते हैं, इस कोड को यूज करके टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं, मेरा गाइडेंस प्राप्त कर सकते हैं और भी ऑफर आप प्राप्त कर सकते हैं। कोर्स कोई भी होगा, आपको यह कोड क्या करना है, यूज करना है, ठीक है। बहुत से बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, यहाँ पर मैं current affairs पढ़ा रहा हूँ, तो आप क्या कर सकते हैं, मुझसे जुड़कर current affairs और आने वाले समय में ज्योग्राफी आप मुझसे यहाँ पर पढ़ सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं प्राइस हाइक होने वाली है, तो ये जो प्राइस हाइक होने वाली है, आप क्या कीजिए, प्राइस बढ़े फी बढ़े उससे पहले इस कोड के माध्यम से आप इसको प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं इस समय एक ऑफर है जिसका नाम है सी एस सी एस ओ। इसमें क्या होता है, जब दो साल या उससे अधिक समय का आप Subscription लेते हैं तो एक साल का आपको एक्सटेंशन प्राप्त होता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो आपको जिसका ध्यान रखना है वो है कोड का, अर्थात रेफरल कोड का, S U N I L V Sunil B, ये कोड है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं UPSC CSE notes 2.0 आप प्राप्त कर सकते हैं सेम कोड के माध्यम से, ठीक है। अगर कोर्स आपको लेना है तो आप ईएमआई बेसिस पर भी प्राप्त कर सकते हैं, ईएमआई बेसिस पर भी कोर्स आप प्राप्त कर सकते हैं और इसके लिए भी सेम कोड आपको यहीं पर रही रहे। आप देख सकते हैं अनअकैडमी क्यों लेना चाहिए, इसके कोर्स के फीचर्स हैं, इसके टॉपर्स हैं, इसके परिणाम हैं, इसके आधार पर डिसीजन ले सकते हैं। अगर आप कोर्स लेते हैं तो आपके लिए एक रेफरल कोड आपसे पूछा जाएगा जो मैंने आपको बता दिया है। आप अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, उनसे बोलिएगा कि वह ये कोड क्या करें, यूज करें, और इस कोड के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए हम आ जाते हैं अपने session पर, और आज का जो हमारा session है उसमें सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कार्बन मार्केट के विषय में। प्लीज़ मुझे एक बार कंफर्म कर दीजिए, प्लीज़ मुझे एक बार कंफर्म कर दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? प्लीज़ मुझे एक बार बता दीजिए। जी आ, किसी आ, कोई पूछ रहे हैं कि यह 2023 के लिए भी है, बिल्कुल होगा। क्लियर है आवाज़ वगैरह? ओके, तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ session को शेयर कर लीजिए। थोड़ा सा मैं लेट हो गया हूँ आज, इसलिए हो सकता है बहुत से लोग आए हों और चले गए हों। एक बार अगर आप चाहें, आपकी इच्छा हो तो आप अपने दोस्तों और मित्रों के साथ इसको सेंड शेयर कर लीजिए और जो वीडियो है उसको लाइक कर दीजिएगा। चलें session को स्टार्ट करते हैं, बाकी लोग आते रहेंगे, हम लोग session को स्टार्ट करते हैं।
चलिए session को स्टार्ट करते हैं। पहला जो टॉपिक है हमारा वह क्या आ, कार्बन मार्केट के विषय में है, तो इसी को हमें समझना है। देखिए इसमें शब्द क्या है, पहला जो शब्द है वह है हमारा कार्बन, दूसरा शब्द है हमारा मार्केट। तो मार्केट कौन सा स्थान होता है? मार्केट वो स्थान होता है जहां पर हम क्या करते हैं, वस्तुओं वस्तुओं और सेवाओं की सेवाओं की हम क्या करते हैं, खरीद बिक्री करते हैं। तो वस्तुओं और सेवाओं की खरीद बिक्री करने वाले स्थान को हम क्या बोलते हैं, मार्केट बोलते हैं। अब इसमें एक शब्द है वह है कार्बन, वह है कार्बन। तो कार्बन जो शब्द है ये क्या बताता है कि जैसे अब देखिए हम कोयला यूज करते हैं, ठीक है, कोयला। तो कोयला क्या है, यह किसका रूप है, कार्बन का रूप है। तो कोयला को जब हम यूज करते हैं तो हम क्या कर रहे हैं, कार्बन एक तरह से जला रहे हैं। जब कोयला जलता है तो इससे क्या होता है, कई तरह की गैसें निकलते हैं, कई तरह के प्रदूषक तत्व निकलते हैं। ये प्रदूषक तत्व कहाँ, हमारे मिट्टी में, हमारे जल में और हमारे वायु को क्या करते हैं, प्रदूषित करते हैं। तो अब प्रश्न आएगा कि ठीक है सर, यहाँ पर कार्बन का मतलब तो हम समझ रहे हैं कि कार्बन क्या होता है, मार्केट क्या होगा ये भी हमने समझ लिया कि ऐसा स्थान जहां पर क्या होगा, खरीद बिक्री होती है। तो ठीक इसी तरह से जैसे कि हम बहुत सी चीज़ों को खरीद बिक्री करते हैं एक बाजार में जाकर, जैसे आपने देखा होगा अनाज मंडी होता है, हम वहाँ पर अनाज खरीदते बेचते हैं। सब्जी मंडी होता है, वहाँ पर सब्जी खरीदते और बेचते हैं। ठीक इसी तरह से एक मार्केट बन रहा है जो कि कुछ हद तक बन भी गया है, वहाँ पर क्या होता है, कार्बन की खरीद बिक्री होती है। अब ये थोड़ा सा जटिल लग रहा होगा कि कार्बन की खरीद बिक्री कैसे होगी, क्या कोयला खरीदा और बेचा जाता है? नहीं, कोयला खरीदा बेचा नहीं जाता है। क्या खरीदा बेचा जाता है वह मैं बताऊंगा, है वो कार्बन का ही रूप, लेकिन वो कौन सा कार्बन है इसको थोड़ा हमें समझना होगा। चल यहाँ पर आने से पहले मैं थोड़ा सा आपको कुछ बैकग्राउंड या कुछ चीज़ों का हम डायमेंशन को डिस्कस करते हैं। अब देखिए देखिए हम लोग इस समय क्या करते हैं, बहुत सी ऊर्जा जीवाश्म ईंधनों से प्राप्त करते हैं। जीवाश्म ईंधनों से हम क्या करते हैं, ऊर्जा प्राप्त करते हैं। जैसे अगर भारत के संदर्भ में ही देखा जाए तो हम लोग जो अपनी बिजली है, जो इलेक्ट्रिसिटी है, इसका लगभग 60% से ज़्यादा पार्ट हम किससे प्राप्त करते हैं, कोयला से प्राप्त करते हैं। और जब यह कोयला जलता है तो इससे कई तरह के प्रदूषक पदार्थ बाहर आते हैं, प्रदूषक तत्व बाहर आते हैं। ठीक ठीक इसी तरह से हम लोग क्या करते हैं, ये तो बिजली के संदर्भ में हुआ, हम लोग जीवाश्म ईंधनों के तौर पर पेट्रोलियम पदार्थों पेट्रोलियम पदार्थों का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। अर्थात जैसे पेट्रोल, डीजल, केरोसिन समथिंग हम यूज करते हैं। इससे भी क्या होता है, कई तरह के प्रदूषक तत्व निकलते हैं। इससे भी कई तरह के प्रदूषक तत्व निकलते हैं। अब ये जितने भी प्रदूषक तत्व निकल रहे हैं, यहाँ पर क्या है, हम क्या जला रहे हैं, कार्बन के किसी रूप का हम प्रयोग कर रहे हैं, कार्बन के रूप का प्रयोग कर रहे हैं। और आपको पता है इन प्रदूषक तत्वों में क्या होता है, CO2 भी तो होता है। आखिर जब हम जीवाश्म ईंधनों का दहन करते हैं तो इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है। और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ बहुत सी अन्य ग्रीन हाउस गैसेस भी होती हैं। ग्रीन हाउस गैसेस, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये खुद क्या है, एक ग्रीन हाउस गैस है, ये ग्रीन हाउस गैस है। अन्य गैसें भी क्या होती हैं, हमारे वातावरण में जाते हैं। इसको कैसे आप समझेंगे, तो देखिए जो हम बिजली यूज कर रहे हैं, जो हम पेट्रोल और डीजल जला रहे हैं, यह जलने के बाद इसकी, इसके धुआं के माध्यम से कई तरह के कार्बनिक पदार्थ और कई तरह के प्रदूषक तत्व हमारे वातावरण में जाते हैं। वातावरण में जाकर ये क्या करते हैं, एक लेयर का निर्माण कर देते हैं, एक परत का निर्माण कर देते हैं, और इस परत को बोला जाता है ग्रीन हाउस गैसेस की लेयर। ये ग्रीन हाउस गैसेस की लेयर क्या करती है, हमारी पृथ्वी को गर्म करती है। देखिए ये रही हमारी पृथ्वी और इस पृथ्वी से जुड़ा हुआ ये रहा हमारा वायुमंडल, ये है हमारा वायुमंडल, ठीक, ये हमारा वायुमंडल। इस वायुमंडल में जब ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा ज़्यादा होगी तो क्या करेगा, यह वायुमंडल बहुत ज़्यादा गर्म होगा। इसको और एक व्यवहारिक एग्जाम्पल से समझिए। हम लोग क्या करते हैं, जब जैसे ही आप गांव से, गांव से शहर में प्रवेश करते हैं, आपको क्या लगता है, यहाँ पर गर्मी ज़्यादा लगती है। पता है क्यों गर्मी ज़्यादा लगती है? यहाँ पर शहर में क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा होती हैं और ये ग्रीन हाउस गैसेस वहाँ के वायुमंडल को गर्म रखते हैं। जहाँ पर भी ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा होंगी वहाँ का जो वायुमंडल है वह गर्म होगा। इसको और एक रूप में समझिए, जहाँ पर हम लोग कुकिंग वगैरह करते हैं, जहाँ पर हम खाना बनाते हैं, वहाँ पर भी ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा हो जाती है, इसी के कारण हमें गर्मी लगती है। लेकिन जब हम एग्जॉस्ट फैन यूज करके इन ग्रीन हाउस गैसेस या ऐसी गैसों को जो कि ऊष्मा का अवशोषण करती हैं, इनको जब हम बाहर कर देते हैं तो हमारा किचन वाला एरिया भी ठंडा हो जाता है। आप ऐसे ही जब बसों के पीछे, जैसे दिल्ली जाएं या बड़े-बड़े शहरों में जाएं, तो वहाँ पर जो बसें चलती हैं उनके ट्रैफिक में अगर उन बसों के पीछे आप फंस जाएं तो इतना गर्म हवा निकलता है जैसे लगता है कि वहाँ से आग निकल रहा हो। वो गर्मी किसकी होती है? इन ग्रीन हाउस गैसेस की होती है। अब ये जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं ये वायुमंडल में हमारे जा रहे हैं, और वायुमंडल में क्यों जा रहे हैं? क्योंकि हम बहुत सी तरह के जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग कर रहे हैं और इन जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग करना हमारी मजबूरी भी है।
हम अगर बिजली हमें चाहिए तो हमें कोयला यूज करना होगा, अगर हमें अपने गाड़ियों को चलाना है तो पेट्रोल और डीजल का प्रयोग करना ही होगा। इन सबसे क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस निकल रही हैं। ये ग्रीन हाउस गैसेस क्या कर रही हैं, वातावरण में जाकर ग्लोबल वार्मिंग का कारण बन जाएंगे, यह क्लाइमेट चेंज का कारण बन रही हैं और इनके द्वारा इस तरह के यह निगेटिव इंपैक्ट क्या हो रहे हैं, डाले जा रहे हैं, इस तरह के निगेटिव। अब इस निगेटिव इंपैक्ट की वजह से जैसा कि हमने कहा, हम लोग क्या कर रहे हैं, वैश्विक ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज जैसी समस्या का समाधान कर रहे हैं। इस समस्या के समाधान के तौर पर हम लोगों ने वर्ष उन्नीस सौ बानवे में एक सम्मेलन किया जिसका नाम है पृथ्वी सम्मेलन, जिसका नाम है पृथ्वी सम्मेलन। इसको रियो डी जेनेरियो सम्मेलन भी बोला जाता है या रियो समिट भी बोला जाता है। कब? उन्नीस सौ बानवे। यहां पर हमने ये निर्णय लिया कि हम क्या करेंगे, जलवायु परिवर्तन की समस्या का समाधान करेंगे। और जलवायु परिवर्तन की समस्या का समाधान करने के लिए हमें क्या करना होगा, ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन को कम करना होगा। लेकिन आखिर ये कैसे किया जाए, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। आखिर देखिए, विकसित देश में जो लोग हैं उनका जीवन स्तर उच्च है, उन्हें एसी चाहिए ही, पर्सनल गाड़ी चाहिए ही, साथ ही साथ वो जो विकसित देश हैं अधिकांश ठंडे क्षेत्र हैं, यूरोप के देश हैं, तो उनको ठंडी के समय में अपने घरों को गर्म रखने के लिए भी ऊर्जा चाहिए ही। उनका उपभोग का स्तर क्या है, काफ़ी ऊंचा है, तो उनको ग्रीन हाउस गैसेस वो उत्सर्जित करेंगे ही, क्योंकि कोयला चलाएंगे, पेट्रोलियम जलाएंगे, गैसेस का प्रयोग करेंगे। ठीक इसी तरह से विकासशील देश हैं, विकासशील देशों में जीवन स्तर काफ़ी निम्न है, तो उनको विकास की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए औद्योगिकरण करना होगा, नगरीकरण करना होगा, शहरीकरण करना होगा, और इस पूरे प्रयास में क्या होगा, ग्रीन हाउस गैस निकलेगा। तो आ, यह हमारे सामने, पूरे विश्व के सामने यह चुनौती था कि आखिर इसका समाधान हम कैसे करें, और इसी के समाधान के तौर पर कार्बन मार्केट का कॉन्सेप्ट हमारे सामने आया। अब देखिए ये कार्बन मार्केट है क्या, मैं इसको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं। इसको मैं एक एग्जाम्पल से यहां पर समझाता हूं। ये देखिए, हमने इसको इरेज कर लिया। अब यहां पर आइए, देखिए ये है, एक सेकेंड, ये है सुनील जी, ठीक है, ये मैं हूं, ठीक है, और मैंने क्या किया, एक इंडस्ट्री लगाया, मैंने एक इंडस्ट्री लगाया और इस इंडस्ट्री को जब हम लगाएंगे तो इसमें क्या होगा, हमें ऊर्जा का उपभोग करना होगा। हमें जब इंडस्ट्री लगा रहे हैं तो ऊर्जा चाहिए ही होगा। अब ये हमारे ऊपर निर्भर है कि ये जो ऊर्जा है यह नवीकरणीय स्रोत से आए या फिर हम इस ऊर्जा को जीवाश्म ईंधन से प्राप्त करें। जीवाश्म ईंधन का मतलब होता है कि अगर हम कोयला से प्राप्त कर रहे होंगे ऊर्जा तो अलग प्रकार की ऊर्जा होगी कोयला से, ठीक है, या हम पेट्रोल या डीजल के माध्यम से। नवीकरणीय का मतलब ये भी तो हो सकता है मैं क्या करूं, एक यहाँ पर सोलर पैनल बड़ा सा लगा दूं, उस सोलर पैनल से ऊर्जा मैं प्राप्त करूं। तो मैंने इंडस्ट्री चलाने के लिए ऊर्जा के तौर पर मैंने क्या किया, इसका प्रयोग किया, सोलर एनर्जी का प्रयोग किया। अब यहाँ पर ये सुनील जी हैं, एक दूसरे व्यक्ति यहाँ पर मान लेते हैं अमित जी हैं। अमित जी ने भी एक इंडस्ट्री लगाया और उन्होंने सोचा कि हम ये सोलर पैनल के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, हम क्या करेंगे, कोयला का प्रयोग करेंगे, कोयला का प्रयोग करें। अब देखिए दोनों लोग क्या कर रहे हैं, सेम ऊर्जा खर्च कर रहे हैं, लेकिन यहां पर ऊर्जा किससे उत्पन्न हो रहा है, कोयला से। इसका मतलब क्या है, इनके द्वारा ग्रीन हाउस गैसेस वायुमंडल में ज्यादा छोड़ा जाएगा, इनके द्वारा ग्रीन हाउस गैसेस 9 के बराबर छोड़ा जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, इनका जो ऊर्जा का विकल्प है वह पर्यावरण के ज्यादा अनुकूल है, इनका नहीं है। अब प्रश्न आएगा कि आखिर फिर क्या किया जाए, इनके ऊपर कैसे दबाव डाला जाए, तो इसके लिए एक विकल्प है। हमने सुनील जी को कहा कि आप एक वर्ष में 100 केजी क्या कर सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर सकते हैं। इनको भी कहा कि देखो भैया आप भी इंडस्ट्री लगा रहे हो अमित जी से, तो आप भी क्या कर सकते हो, 100 केजी तक का ही कार्बन या फिर CO2 का उत्सर्जन कर सकते हो। दोनों ही फैक्ट्रियों के लिए हमने क्या किया, सेम पैमाना रखा। एक व्यवस्था और कर दी कि 100 केजी से ज्यादा अगर कोई उत्सर्जन करता है तो उसको क्या करना होगा, मूल्य अदा करना होगा। मूल्य क्या करना होगा, अदा करना होगा। मूल्य क्या अदा करना होगा कि आपको कुछ पैसे देने होंगे। किसको पैसे देने होंगे, जो क्या करेगा, 100 केजी से कम उत्सर्जन करेगा। अब मान लेते हैं इन्होंने उत्सर्जन, इनको टारगेट था कि आप पूरे वर्ष में 100 केजी से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन नहीं करोगे। इन्होंने क्या कर दिया, 130 केजी कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किया। 130 केजी कार्बन डाई का, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किया। लेकिन सुनील जी ने चूंकि यहां पर सोलर पैनल का प्रयोग किया था तो इनके पास 90, इन्होंने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ 10 केजी का, अ, CO2 का उत्सर्जन किया कुछ कार्यों से, और इनके पास अभी भी क्या है, 90 केजी CO2 उत्सर्जन करने की मात्रा बची हुई है। अर्थात इनके पास ये राइट्स है कि 90 केजी कार्बन डाइऑक्साइड को और उत्सर्जित कर सकते हैं। अब यहाँ पर सुनील जी क्या करेंगे, यह कहेंगे जितने भी देश हैं या जितनी भी कंपनियां हैं कि भैया हम तो क्या कर रहे हैं, अपना 90 केजी ये जो CO2 का CO2 का रिजर्व है, आ, हमको परमिशन मिला हुआ था, इसको हम बेच रहे हैं। अब इसमें क्या होगा, अमित जी आएंगे यहाँ पर और वह कहेंगे कि भैया 30 केजी का परमिशन हमें भी दे दो, अर्थात जो आपको उत्सर्जित करना था अब मान लो कि वो हमने उत्सर्जित कर दिया है तो हमारे हिस्से में से वो कट जाए। फिर यहाँ पर सुनील जी कहेंगे कि तुम अगर हमसे 30 केजी उत्सर्जन का क्रेडिट लेना चाहते हो तो आप हमें क्या करो, पैसा दो। कितना, तीन हजार डॉलर दे दो, आप हमें तीन हजार डॉलर दो। तो इस तरह से यहाँ पर सुनील जी क्या करेंगे, अपना 90 केजी लगभग ये क्या करेंगे, 9000 डॉलर में बेच देंगे, 9000 डॉलर में बेच देंगे। तो अब देखिए सुनील जी को क्या हुआ, इन्होंने कम आ-, कार्बन का उत्सर्जन किया तो इनको मिला था कि आप 100 केजी कार्बन का उत्सर्जन कर सकते हो, लेकिन किया इन्होंने 10 केजी ही, तो इनके पास क्या हुआ, 90 केजी का एक सरप्लस बन गया। और इस 90 केजी में ये क्या कर रहे हैं, इसको बेच रहे हैं। और बेचने के लिए इनके पास खरीदार कौन से आएंगे, जैसे अमित जी जैसे लोग हैं जिन्होंने क्या किया होगा, कार्बन का अधिक उत्सर्जन जो कर रहे हैं, जो कार्बन के उत्सर्जन की कमी नहीं कर पा रहे हैं, वह लोग आएंगे यहाँ पर पैसा देंगे और ये क्या करेंगे, एक सर्टिफिकेट देंगे। इससे हुआ क्या, देखिए अगर ये दोनों लोग 100-100 केजी का उत्सर्जन करते तो टोटल उत्सर्जन होता 200 केजी। और अभी भी तो यहाँ पर इन्होंने अगर दोनों लोग 100-100 केजी का उत्सर्जन करते तो 200 केजी मार्केट में या फिर हमारे वायुमंडल में कार्बन जाता। लेकिन अभी क्या हुआ, सुनील जी ने तो सिर्फ 10 केजी ही उत्सर्जन किया ना, 90 उस, अ, केजी का उत्सर्जन तो बचा हुआ है इनके पास। तो यह हमेशा, यह सुनील जी हमेशा कम कार्बन का उत्सर्जन करें तो इनको एक बेनिफिट्स दिया गया कि भैया आप ठीक है, आपने बहुत अच्छा किया कि कम कार्बन का उत्सर्जन किया, लेकिन अब आपको इसके लिए क्या किया जाएगा, प्रोत्साहन मिलेगा। आप अपना 90 केजी मार्केट में बेच दो। जो लोग ज़्यादा उत्सर्जन कर रहे हैं, जैसे इन्होंने 30 केजी ज़्यादा इनको मिला था कि 100 केजी ही उत्सर्जन करोगे, 130 केजी किया इन्होंने, तो अब इनको क्या करना होगा, 30 केजी का कार्बन कहीं से खरीद लेना होगा, कहीं से खरीद लेना होगा। तो जैसे यहां पर अमित जी ने किया है, ऐसे यहां पर बी सी डी बहुत से लोग होंगे, जब वह अपनी तय मात्रा से अधिक कार्बन का उत्सर्जन खरीद करेंगे तो उन लोगों को क्या होगा, यहाँ पर सुनील जी के पास आना होगा और इनसे कहना होगा कि भैया आपने कम कार्बन का उत्सर्जन किया है तो आप अपने हिस्से के कार्बन का उत्सर्जन का अधिकार हमें सौंप दें और आप इसके बदले में पैसा ले लें।
इससे क्या होगा कि सुनील जी जैसे लोग जो कि नवीकरणीय ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं या उसके भरोसे पर हैं, तो वह पर्यावरण का ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं, तो उनको प्रोत्साहन मिलेगा। इन जैसे लोगों के लिए क्या होगा कि जब ये कार्बन का उत्सर्जन ज़्यादा करेंगे तो इनको ज़्यादा पेमेंट करना होगा, पैसा इनका ज़्यादा लगेगा। तो ऐसे लोग क्या करेंगे, कम कार्बन उत्सर्जित करने के लिए प्रोत्साहित होंगे कि भैया हमें भी पैसे बचाने हैं, हम कम कार्बन उत्सर्जन करेंगे तो हमें बाहर से कार्बन उत्सर्जन, कार्बन क्रेडिट प्राप्त नहीं करना होगा। और यहाँ पर सुनील जी को भी अच्छा लगेगा कि अरे हमारा काम भी चल गया, हमने नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा भी बना लिया और हम अब इस कार्बन क्रेडिट को बेचकर बाजार भी कर रहे हैं, अर्थात हम अपना लाभ भी प्राप्त कर पा रहे हैं। तो यही है हमारा कार्बन का बाजार। और इसको एक तरह से समझिए, इसको मैं एक और तरीके से समझाता हूं, चीजें और आपकी क्लियर हो जाएंगी। एक सेकेंड, चल यहीं पर ले लेते हैं, ठीक है। अब देखिए, मान लेते हैं हमारा देश इंडिया, ठीक है, यह हमारा देश है, यहां पर है यूएसए, ठीक है, यूएस। अब यूएसए जो है यह विकसित देश है, यह है हमारा विकसित देश, ठीक है, और ये हमारा विकासशील देश, ये हमारा विकासशील देश। अब देखिए दोनों देशों को क्या है, ऊर्जा की आवश्यकता है, ऊर्जा की आवश्यकता दोनों देशों के, ऊर्जा की आवश्यकता दोनों देशों को है, ठीक है, दोनों देशों को ऊर्जा की आवश्यकता है। अब देखिए भारत के ऊपर तो कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन चूंकि यूएसए क्या है, विकसित देश है, और विकसित देशों ने जो अपना विकास का स्तर प्राप्त किया है वह कैसे प्राप्त किया है। विकसित देशों में औद्योगिकरण बहुत पहले हो गया था, नगरीकरण शहरीकरण बहुत पहले हो गया था। तो जो आज हम फैक्ट्रियां देख रहे हैं, ऐसी फैक्ट्रियां पचासों साल पहले इन देशों में लग गई थी। तो इन्होंने क्या किया था, वातावरण को ज्यादा पहले से प्रदूषित कर रखा। अब मान लेते हैं यूएसए को कहा गया कि भैया एक साल में आप क्या करोगे, 100 केजी कार्बन ही या CO2 का उत्सर्जन आप कर सकते हो, इससे ज्यादा नहीं कर सकते हो, ठीक है, इसको कहा गया। भारत को कोई टारगेट नहीं दिया गया कि आप इतना ही करोगे। विकासशील देश है तो इसको छूट मिली हुई है, क्योंकि अभी तो क्या कर रहा है, विकास की प्रक्रिया पर आगे बढ़ रहा है, इसके पास ना तो पैसा है ना टेक्नोलॉजी है उतना। अब यूएसए ने यह देखा कि भैया हम तो हैं विकसित देश, हमारे यहाँ के जो लोग हैं उनका जो जीवन स्तर है वह क्या है, ऊर्जा पर निर्भर है, और हम ऊर्जा में कटौती नहीं कर सकते। तो यहाँ पर अमेरिका ने देखा कि इसका जो खर्च होगा वह या उत्सर्जन होगा वह कितना होगा, 150 केजी का।
इसका 100 केजी CO2 उत्सर्जन में काम नहीं चल पाएगा, एग्जाम्पल के लिए ले रहा है। तो इसको चाहिए 150 केजी का उत्सर्जन करना। ऐसे में क्या करेगा, इसको चूंकि 100 का तो इसको परमिशन मिला हुआ है और ये, ये पूरा इसका उत्सर्जन होगा वो 150 केजी का होगा। तो ये क्या करेगा, इस पच-, इसमें से जो 50 केजी ज्यादा है इसका इसको व्यवस्था करना होगा। अब यूएसए क्या करेगा, भारत के पास आएगा, भारत के पास, ठीक है, अर्थात हम लोगों के पास आएगा और वो कहेगा भारत देश से कि देखो भैया ऐसा करो कि आप क्या कर रहे हो, आप CO2 का उत्सर्जन कम कर रहे हो क्योंकि आपके यहाँ पर उद्योग ज़्यादा नहीं, आपके पास जो है परिवहन के जो विकल्प हैं वह भी कम है। परिवहन के विकल्प का मतलब सबके पास दस-दस गाड़ियां नहीं हैं। तो आप क्या कर रहे हो, बहुत से कारणों से आप कम कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर रहे हो। तो भारत कहेगा जी हाँ, हम कम उत्सर्जन कर रहे हैं। तो अब भारत देश, भारत के पास जब यह आएगा, एक सेकंड, जब यहां पर क्या हुआ, हम्म, अब इन यूएसए कहां आया, भारत के पास। तो भारत से कहेगा कि आप ऐसा करो 50 केजी कार्बन CO2 उत्सर्जन का अधिकार हमें दे दो। तो भारत कहेगा ठीक है, हम आपको क्या करते हैं, 50 केजी कार्बन CO2 का क्रेडिट देते हैं, क्रेडिट देते हैं। क्रेडिट का मतलब है कि हमारे पास इतना उत्सर्जन करने की लिमिट अभी बची हुई, वो हम आपको देते हैं। बदले में हम, हमें आप क्या करो, हमें मान लो पाँच हजार डॉलर या फिर पचास हजार डॉलर आपको देना होगा। अमेरिका कहेगा हम ये चाहते हैं, हमारे पास पैसा है तो पैसा ले लो और हमें कार्बन उत्सर्जन का अधिकार दे दो। ये होता है कार्बन ट्रेडिंग। अब देखिए ये सिर्फ यूएसए के विषय में नहीं है, आप देखेंगे तो यूरोप के जो देश हैं उनके विषय में भी लागू होता है। तो यूरोप के जो देश हैं वह भी क्या करते हैं, कार्बन का ज्यादा उत्सर्जन। तो ऐसे में इंडिया की तरह अन्य जो विकासशील देश हैं, विकासशील देश हैं, इनके पास क्या रहता है, कार्बन क्रेडिट रहता है। क्या रहता है, कार्बन क्रेडिट। अर्थात यह जितना उत्सर्जन करना इनको करना होता है उससे कम उत्सर्जन कर पाते हैं, क्योंकि उद्योग ही इतने नहीं है, इतने उद्योग नहीं, तो इनके पास रहता है कार्बन क्रेडिट। इस कार्बन क्रेडिट को यह क्या कर सकते हैं, बाजार में बेच सकते हैं। और बाजार में जब बेचेंगे तो कौन खरीदेंगे, इसको देश खरीद सकते हैं। तो जैसे अमेरिका ने खरीद लिया, या फिर कोई कंपनी भी खरीद सकती है, कोई मल्टीनेशनल कंपनी है, मल्टीनेशनल कोई कंपनी है, मान लो गूगल है, है ना, या फिर कोई ऑडी है, बीएमडब्ल्यू है, कोई भी कंपनी जो क्या कर रही है, काफी ज्यादा उत्सर्जन कर रही है, वह देश भी क्या कर सकते, कंपनी भी खरीद सकता है, देश भी खरीद सकता है, इवन व्यक्ति भी खरीद सकता है। जैसे मेरे पास कार्बन क्रेडिट है तो मैं बेचूँगा तो मुझसे खरीदने के लिए कोई कंपनी भी संपर्क कर सकती, देश भी कर सकती। यह है हमारा, इसमें क्या हो रहा है, कार्बन क्रेडिट हम बेच रहे हैं और कार्बन क्रेडिट बेचेंगे तो हमें क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। यही हमारा कार्बन व्यापार, कार्बन बाजार, ठीक है। तो कार्बन मार्केट का मतलब एक ऐसा जगह, एक ऐसा स्थान जहाँ पर कार्बन क्रेडिट की हम खरीद बिक्री करते हैं। जो कम उत्सर्जन करेगा उसके पास होगा कार्बन क्रेडिट। एक और एग्जाम्पल जो मैंने सुबह प्लस की, अ, क्लास में दिया था, विकसित देश का आदमी है वो एसी से बाहर रह ही नहीं पा रहा है, एसी से बाहर जा रहा है तो क्या हो रहा है, जैसे टमाटर मुरझा जाता है वैसे ही वो मुरझा जा रहा है, तो वह बाहर नहीं रह सकता, उसको चाहिए एसी, प्रॉपर तरीके से ठंडा माहौल। जब वह बाहर जाएगा तो वह बसों में नहीं बैठेगा, उसको चाहिए अपनी पर्सनल गाड़ी। जब वो ऑफिस में जाएगा तो भी उसका ऑफिस भी काफ़ी बड़ा होगा, कांच का घर टाइप का बना होगा और उसमें भी कई एसी लगे होंगे, अर्थात उसके द्वारा कार्बन का उत्सर्जन ज़्यादा किया जा रहा है। तो क्या होगा, वह एक व्यक्ति कार्बन का उत्सर्जन ज़्यादा कर रहा है, इसका मतलब वह अपनी लिमिट को क्रॉस कर रहा है। वहीं भारत में हमारे और आपके जैसे लोग हैं, क्या करते हैं, पेड़ के छांव के नीचे बैठ गए और पेड़ की छांव के नीचे 9 बजे 10 बजे बैठ गए, शाम को पाँच साढ़े पाँच बजे तक हम वहीं पेड़ की छांव में अपना जीवन बिता देते हैं। पता करते हैं कि पड़ोसी के यहाँ क्या चल रहा है, है ना, गांव में क्या चल रहा है, शहर में क्या चल रहा है, नरेंद्र मोदी जी क्या कर रहे हैं, योगी आदित्यनाथ जी क्या कर रहे हैं, राहुल गांधी क्या कर रहे हैं, हम सब वहीं डिस्कशन कर लेते हैं। तो हमने क्या किया, एक दिन में कार्बन उत्सर्जन कम किया, तो हमारे पास क्या हो गया, हम लोगों के पास जो पेड़ के नीचे अपना जीवन यापन कर रहे हैं, हमारे पास है कार्बन क्रेडिट। और जिन लोगों ने विकसित अमेरिका के देशों में जिन्होंने ज़्यादा उपभोग किया, ऊर्जा का प्रयोग किया, उनके पास है कार्बन का डेबिट। तो वो हमसे क्या करेंगे, कार्बन क्रेडिट हमसे खरीदेंगे। तो ये जो कार्बन क्रेडिट की खरीद बिक्री हो रही है, इसी को बोलते हैं कार्बन बाजार। क्लियर हो गया? अब बताइए, क्या आप समझ पाए कि नहीं? क्या आप लोग समझ पाए कि नहीं? आज आपकी संख्या काफी कम है।
आप लोग संख्या काफ़ी कम है, थोड़ा सा session को शेयर कर लीजिए। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। तो अब देखिए ये सब चीज़ें मैंने समझा दी हैं। अब देखिए टॉपिक कहाँ पर छपा हुआ था, आप देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्यों हमने लिया है इसको देख लीजिए। यहाँ पर आइए, अब टेक्स्ट के माध्यम से समझते हैं कि आखिर हमने टॉपिक डिस्कस क्यों किया। और इस तरह से अगर आप current affairs पढ़ोगे तो आप देखिएगा हर टॉपिक कुछ दिनों में आपको आसान लगने लगेगा। लगभग 250 से लेकर 300 ही टॉपिक हैं current affairs के जो बार बार चर्चा में बने रहते हैं घूम फिर कर। आप उनको अगर एक एक बार सही से पढ़ लोगे तो आपकी नैया पार हो जाएगी। चलिए यहाँ पर देखिए हालिया संदर्भ क्या है और क्यों हम इसको डिस्कस कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा हम समझते हैं। हाल ही में ऊर्जा संरक्षण, हाल ही में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 में संशोधन के लिए एक बिल संसद में पेश किया गया है, जो ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2021 के नाम से जाना जाएगा। अर्थात हमारे पास ऊर्जा को संरक्षित करने के लिए एक अधिनियम था 2001, इसमें संशोधन किया गया है और वह जो संशोधन है उसके बाद जो बिल बनेगा इसका नाम होगा ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2021। अब प्रश्न आएगा आपका कि सर आप अभी बता रहे थे कार्बन बाजार, यहाँ पर विधेयक उधेयक चर्चा करने लगे, आएंगे उसमें इस विधेयक में ही दरअसल कार्बन बाजार, कार्बन मार्केट का है उल्लेख। तो आइए हम बढ़ते हैं। तो हमने कहा कि हम एक विधेयक लेकर आ रहे हैं जो हमारा ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 का जो प्रावधान था उसमें संशोधन करेगा। यह बिल मुख्यतः ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 का ही क्या है, बड़ा रूप है, जो जलवायु परिवर्तन के बढ़ते दुष्प्रभावों को रोकने का प्रयास करेगा, साथ ही साथ ग्लोबल वार्मिंग के प्रभावों को कम करने कम करने का प्रयास करेगा, ऊर्जा दक्षता बढ़ाने का प्रयास करेगा, ऊर्जा उत्पादकता को भी ये क्या करेगा, बढ़ाएगा, और ऊर्जा खपत को क्या करेगा, ये कम करेगा। अब देखिए इसमें कई शब्द आ गए। जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए हमें क्या करना होगा, ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को कम करना होगा। ग्लोबल वार्मिंग की दर को हम तभी कम कर सकते हैं जब हम क्या करें, कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन की दर को हम कम रखें। अर्थात जब हम क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कम करेंगे तभी तो क्या होगा, हम ग्लोबल वार्मिंग को रोक पाएंगे। इसके लिए क्या करना होगा, हमें अपनी ऊर्जा दक्षता को बढ़ाना होगा। इसका क्या मतलब हुआ कि अभी हम मान लेते हैं अपने घर में उजाले के लिए पहले सामान्य जो बल्ब आते थे 100-100 वाट के, आपने देखा होगा, जो हल्के पीले कलर के होते थे, सिंपल बल्ब में आते थे, वह बिजली ज़्यादा खर्च करते थे, उजाला कम होता था। उसके स्थान पर आप 15 वाट 20 वाट का अगर एलईडी बल्ब अब लेते हैं तो क्या है, ज़्यादा एनर्जी इफिशिएंट है। ठीक इसी तरह से जो पहले की एसी, पुरानी एसी आप देखे होंगे, वो ज़्यादा ऊर्जा का उपभोग करती है, नई एसी क्या करती है, ऊर्जा का उपभोग कम करती है। तो यह क्या है, ऊर्जा दक्षता की बात है, कम ऊर्जा में अधिक कार्य को देना। तो आने वाले समय में अगर हम अपनी सभी टेक्नोलॉजी, घर पर जितनी चीज़ें हम यूज करते हैं, हम ऑफिस में से लेकर जितना भी हर जगह जो भी टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, उसको क्या किया जाएगा, इस विधेयक के माध्यम से कहा जाएगा कि वह एनर्जी इफिशिएंट होना चाहिए। अर्थात हम जैसे हमने आपने देखा होगा पहले पेट्रोल और डीजल की बहुत पुरानी पुरानी गाड़ियां जब वह होती थी, और वह गाड़ियां क्या होती थी, आ, रोड पर जब चलती थी उससे काफ़ी क्या होता था, प्रदूषण निकलता था। और ये जो प्रदूषक निकलते थे ये क्या करते होते, वातावरण को नुकसान पहुंचाते थे। ठीक है, मैं थोड़ा सा साइड में हूं बच्चों, है ना, तो आप इसको सुनते रहिए और बोर्ड को देखते रहिए। तो हमने कहा कि पहले क्या होता था, ये उत्सर्जन गाड़ियां ज़्यादा करते थे। अब जो गाड़ियां हैं इनसे धुआं कम निकलता था। पुरानी गाड़ियों को कुछ देखिएगा, इतना धुआं देती थी, लगता था कि ये मिसाइल बन गई है। या पुरानी आपने कोई रेलगाड़ी भी देखा होगा तो हम रेलगाड़ी बनाते थे तो उसके ऊपर से धुआं उड़ता रहता था। लेकिन अब क्या हुआ, उतना धुआं देती हैं क्या गाड़ी? नहीं देती। अर्थात उसको हमने एनर्जी इफिशिएंट बनाया। तो आने वाले समय में घर से लेकर हमारे कार्य करने, फैक्ट्री या जो भी व्यावसायिक क्षेत्र होंगे, वहाँ पर जो मशीनें होंगी, जो भी उपकरण होंगे, उनके लिए एक पैमाना, एक मानक रखा जाएगा कि उनको क्या होना चाहिए, एनर्जी इफिशिएंट होना चाहिए। अर्थात पुरानी टेक्नोलॉजी को हम छोड़ेंगे, और वो कैसे छोड़ेंगे, लोगों को उस पर कैसे शिफ्ट किया जाएगा, अधिनियम के माध्यम से। क्योंकि आपसे तो कहा जा रहा है कि आप क्या कीजिए, आप लोग आप क्या कीजिए, अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग कीजिए, ग्रीन टेक्नोलॉजी का प्रयोग कीजिए। जैसे हम पंखा लेने जाते हैं, कूलर लेने जाते हैं, तो हम ये नहीं देखते हैं कि ये कितना बिजली खाएगा, हम ये देखते हैं कि कितना सस्ता है और कितना तेज घूमेगा। ऐसा लगता है कि हम पंखा खरीदने नहीं गए, हम पूरे गांव के लिए क्या है, कुछ और खरीदने गए हैं। तो हम ये नहीं देखते हैं कि बिजली कितना खाएगा। क्यों? क्योंकि गांव में बिजली क्या आ रही है, सस्ते दर पर आ रही है, सब्सिडी मिल रही है। तो ये क्या होगा, गलत होगा। इसीलिए कहा गया है कि यह जो एक्ट है यह क्या करेगा, ऊर्जा दक्षता को बढ़ाएगा, ऊर्जा उत्पादकता को बढ़ाएगा। उत्पादकता का मतलब है कि जो भी हम मशीनें प्रयोग करेंगे वह कम बिजली में अधिक उनकी प्रोडक्टिविटी हो, और साथ ही साथ हम ऊर्जा खपत को भी कम करेंगे। ऊर्जा खपत को कम करने का मतलब है कि ऊर्जा का, जैसे पहले आप देखते हैं बहुत सी गाड़ियां आती हैं जो बहुत कम माइलेज देती हैं, है ना, बहुत कम माइलेज। तो सरकार ये प्रयास कर रही है कि अधिक से अधिक माइलेज वाली गाड़ियां हों, जिससे पेट्रोल, डीजल, बिजली, इन सभी चीज़ों की क्या हो सके, बचत हो। तो ये सब प्रावधान किसमें किए गए हैं? ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2021 में किए गए हैं। चलिए आगे बढ़े। ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2021 के उद्देश्य और प्रावधान को थोड़ा समझ लीजिए कि, कि क्या क्या इसके प्रावधान हैं, ठीक है। 2001 के अधिनियम के अंतर्गत उद्योगों व वाणिज्यिक क्षेत्रों तक ही ऊर्जा दक्षता या खपत संबंधी मानक तय थे। अर्थात जो 2001 का अधिनियम था उसमें क्या था कि जो वाणिज्यिक क्षेत्र अर्थात जो कॉमर्शियल प्लेसेस थे और जो इंडस्ट्रियल एरिया थे वहीं तक ऊर्जा के मानक तय किए गए थे कि कितना वह ऊर्जा खपत करेंगे, वहाँ पर मशीनें कैसे होने चाहिए। हमारे घर के लिए कोई नियम नहीं था। तो ये जो 2021 का अधिनियम है ये घरेलू और आवासीय परिसरों को भी इसके अंतर्गत लाएगा। अर्थात हमारे घरों के लिए भी नियम होगा कि भैया आप एसी खरीद रहे हो तो कम से कम पाँच जो है कि स्टार की एसी खरीदना। अगर आप बिजली बल्ब लगा रहे हो तो आप क्या करना, एलईडी बल्ब लगाना, पुराने बल्ब मत लगाना। इस तरह के प्रावधान आने वाले समय में हमारे बीच में होंगे, ठीक है। इसका एक अन्य उद्देश्य मोटर वाहन और जल जहाजों के लिए भी ऊर्जा खपत मानकों का निर्धारण करना। अर्थात जितने भी सेक्टर अभी बचे हुए थे जहां से क्या होता है, जहां पे ऊर्जा तो प्रयोग होता है लेकिन वह ऊर्जा कैसी होनी चाहिए, कितना एनर्जी इफिशिएंट वह मोटर होना चाहिए, गाड़ी होना चाहिए, है ना, ऑटोमोबाइल सेक्टर होना चाहिए इसके लिए। और जो जल के जहाज हैं, इन जल के जहाज़ों से ही लगभग हमारा तिरानवे से लेकर पंचानवे परसेंट तक हमारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है। अभी जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करने वाले जहाज हैं इनके लिए मानक होंगे। उन जहाज़ों को हम बाहर कर देंगे जो क्या करते हैं, धुआं ही धुआं छोड़ते चले जा रहे हैं, है ना। हम ऐसी एन, जो है कि जहाज़ों पर फोकस करेंगे जो सोलर एनर्जी से चलती हों या जिनकी एनर्जी क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी की टेक्नोलॉजी पर आधारित हों। तो कुल मिलाकर सरकार इस बिल के माध्यम से आने वाले समय में जहां-जहां से कार्बन का उत्सर्जन होता है उस कार्बन उत्सर्जन को कम करने का प्रयास करे। अब प्रश्न आएगा सर कार्बन का उत्सर्जन कहाँ हुआ? तो देखो आप जो बिजली प्रयोग कर रहे हो ये बिजली कैसे बन रही है, कोयले से बन रही है। तो अगर आप क्या करोगे, बिजली की कम खपत करोगे तो क्या होगा, हम बिजली को कम हमें बनाना पड़ेगा, तो कम हम कोयला क्या करेंगे, जलाएंगे। ठीक इसी तरह से अगर आप गाड़ी, अच्छी गाड़ी लोगे जो क्या है, कम धुआं फेंकती है या कम पेट्रोल और डीजल पीती है, खाती है, तो क्या होगा, उससे क्या फायदा होगा कि कम कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य चीजें हमारे वायुमंडल में जाएंगे। क्लियर है? क्लियर है ना? चले।
तो इससे क्या होगा, इन सब प्रयासों से हम क्या कर रहे हैं, कार्बन उत्सर्जन की मात्रा को कम कर रहे हैं। और उद्देश्य क्या है, कार्बन उत्सर्जन की मात्रा कम करके अपने एक्स्ट्रा कार्बन क्रेडिट को हम क्या करेंगे, भविष्य में विश्व को बेचेंगे, ठीक है। इसके अंतर्गत मोटर वाहनों और जहाजों के ईंधन के मानक तय किए जाएंगे। जैसे आपने देखा होगा B S four, B S five, B S six सुना ना, पेट्रोल और डीजल के मानक है। ठीक आने वाले समय में जहां जहां पर जो ऊर्जा का स्रोत प्रयोग हो रहा है हम उसका एक मानक लेकर आएंगे। उस मानक के अनुसार जो चीज़ें फिट होंगे उनको चलने देंगे, बाकी चीज़ों को बाहर कर देंगे, जिससे कार्बन का उत्सर्जन कम से कम हमारे वायुमंडल में। यह अधिनियम सरकार को किसी ऐसे मोटर वाहनों या जल जहाजों के निर्माण अथवा आयात पर प्रतिबंध लगाने की शक्ति प्रदान करेगा जो अधिनियम के प्रावधानों में वर्णित ऊर्जा मानदंडों का अनुसरण नहीं करेंगे। अर्थात कोई ऑटोमोबाइल, कोई गाड़ी बनाने वाली कंपनी है, है ना, मान लेते हैं एक नई कंपनी लॉन्च हुई जेट, है ना, और ये क्या करती है, बड़ी अच्छी गाड़ियां बनाती हैं, सुपर एकदम गाड़ियां बनाती है और बहुत तेज़ी से भागते हैं। ये रोड पर चलती हैं तो उछलने लगती हैं, इतनी अच्छी स्पीड है, लेकिन ये धुआं बहुत देती है, पेट्रोल डीजल बहुत ज़्यादा खाती है। तो इससे क्या होगा, इससे तो हमारे वायुमंडल यह ऊर्जा का उपभोग ज़्यादा करेंगे और ऊर्जा का उत्सर्जन अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड से लेकर अन्य ग्रीन ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन भी ज़्यादा होगा। जैसे आपने देखा होगा पहले एक बाइक आती थी, मुझे याद है अच्छी तरह, वह था शायद यामाहा हुआ करता था। तो यामाहा का जो स्पीड था वो बहुत अच्छी हुआ करती थी, तुरंत स्पीड पकड़ लेती थी, लेकिन धुआं बहुत देती थी ये गाड़ी। गाड़ी धुआं क्या कर देती थी, और ये धुआं कहाँ जाता था, कार्बन का ही तो रूप है धुआं, ये वायुमंडल में जाता था, वायुमंडल को प्रदूषित करता था। हमने क्या किया, इसको हटा दिया। ठीक इसी तरह से आने वाले समय में कोई जहाज बनाने वाला, कोई ऑटोमोबाइल बनाने वाला, जितनी भी इंडस्ट्री होंगी सबके लिए मानक तय होंगे, जिससे जो प्रोडक्शन के स्तर पर ही ऐसी गाड़ियां बनाई जाएं, ऐसी मशीनें बनाई जाएं, ऐसे जहाज बनाए जाएं जो कम से कम उत्सर्जन करें। जितना कम हम उत्सर्जन कार्बन का करेंगे, हमारे लिए कार्बन क्रेडिट उतना ही ज़्यादा होगा और उसको हम बेचकर हम लाखों रुपए, करोड़ों रुपए हम इससे क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो आप कहेंगे कि सर सिर्फ इसलिए किया जा रहा है ताकि सरकार पैसा बचा सके, नहीं, इसके कई लाभ हैं। आगे अभी थोड़ा सा चीज़ों को समझिए। इस अधिनियम के अंतर्गत सतत कोड, है ना, सतत building code, sustainable building code को परिभाषित किया गया। अर्थात अब देखिए, हम बिल्डिंग बनाते हैं तो घर जब हम बनाते हैं तो हमारे पास दो विकल्प है। एक विकल्प है कि हम सूर्य की रोशनी कुछ ऐसे माध्यम बनाएं, इस तरह से घर का डिजाइन बनाएं कि सूर्य की रोशनी अंदर तक आ सके।
बारिश का पानी क्या हो सके, ठहर सके, रुक सके, है ना, हमें उसमें हवा का जो है कि वेंटिलेशन बना रहे। तो इससे क्या होगा, जब हवा का वेंटिलेशन बना रहेगा तो हवा के लिए हमें कम पंखे चलाने पड़ेंगे। अगर प्रकाश अंदर तक पहुंच पाएगा तो हमें प्रकाश के लिए कम ऊर्जा का खपत करना होगा, तो इससे भी क्या होगा, कार्बन की हमारी बचत होगी। इस अधिनियम में आवासीय भवनों के लिए ऊर्जा खपत व मानकों का पालन करना अनिवार्य होगा, अर्थात जो बिल्डिंग होंगे उनको इस ऊर्जा के मानकों का पालन करना होगा। पहले की तरह बंद बंद माचिस के डब्बे नहीं बनाए जाएंगे, क्योंकि माचिस के डब्बों में फिर उजाला करने के लिए, पंखे चलाने के लिए या उसको ठंडा रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लगती है। इसके अंतर्गत ऐसा प्रावधान है कि बड़े भवनों की ऊर्जा खपत में एक हिस्सा गैर जीवाश्म ईंधन स्रोतों या नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत, नवीकरणीय व स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों से प्राप्त हो। इसका क्या मतलब है कि जब हम बिल्डिंग बना रहे हैं तो उस बिल्डिंग को इस तरह से डिजाइन करें कि उस पर एक सोलर पैनल लग जाए, एक सोलर पैनल लग जाए तो सोलर पैनल क्या करेगा, उस बिल्डिंग की आवश्यकता की बड़ी पूर्ति उसके माध्यम से क्या करेगा, कर देगा, जिससे न केवल जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता कम होगी, मांग में कमी आएगी, आयात घटेगा। अब देखिए, जितना कम से कम हम क्या करेंगे, ऊर्जा का उपयोग करेंगे, जितना कम से कम हम ऊर्जा का उपयोग करेंगे, उपभोग करेंगे, उतना ही हमारे लिए क्या होगा, बेहतर होगा। क्योंकि हम इस जीवाश्म ईंधनों को क्या करते हैं, आयात करते हैं, तो हमारी आयात पर निर्भरता कम होगी, हमारी मांग में कमी आएगी, प्रदूषण भी नियंत्रित होगा और नवीकरणीय जो ऊर्जा के स्रोत हैं उनको क्या मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस अधिनियम में एक मुख्य, एक प्रमुख प्रावधान कार्बन बाजार का निर्माण करना भी है, अर्थात जो बिल लाया गया है इसमें कार्बन बाजार का निर्माण करना भी एक महत्वपूर्ण प्रावधान है। इसीलिए पूरा जो टॉपिक केंद्रित है कार्बन बाजार पर ही केंद्रित है। क्या होता है कार्बन बाजार? कार्बन बाजार वस्तुतः कार्बन क्रेडिट व कार्बन डेबिट से संबंधित होता है। स्टार्टिंग में 15 मिनट यही समझाया था, तो जिन लोगों ने अभी ज्वाइन किया है ये मत कहिएगा कि सर तो पढ़ रहे हैं, सर पढ़ने नहीं आते हैं, बहुत समझाने आते हैं। बस क्या होता है, आपको क्लास स्टार्टिंग से ज्वाइन करना होता है। तो कार्बन बाजार क्या होता है? वस्तुतः कार्बन क्रेडिट व कार्बन डेबिट से संबंधित होता है। इसका तात्पर्य, जब कोई औद्योगिक या व्यावसायिक इकाई निर्धारित मात्रा से कम कार्बन का उत्सर्जन करती है तो उस इकाई को निर्धारित मात्रा से कम उत्सर्जन की मात्रा के बराबर कार्बन क्रेडिट प्राप्त होता है। फिर से सुनील जी ने क्या किया, एक इंडस्ट्री लगाया और इस इंडस्ट्री को छूट दी गई कि भैया आप 100 केजी तक का CO2 उत्सर्जन कर सकते हो। लेकिन सुनील जी ने क्या किया, इस इंडस्ट्री में सोलर पैनल का प्रयोग किया और इसके वजह से 10 केजी ही इन्होंने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किया। अब इनके पास क्या बचा हुआ है, 90 केजी।
कार्बन उत्सर्जन का राइट्स बचा हुआ, तो यही क्या है, इनका कार्बन क्रेडिट है। ये कार्बन क्रेडिट को बेचेंगे, किसको बेचेंगे, जो अपनी लिमिट से ज़्यादा उत्सर्जन कर रहा है। जैसे यहाँ पुराना मैंने एग्जांपल लिया था अमित जी का, अमित जी को भी 100 केजी उत्सर्जन का अधिकार था, लेकिन उन्होंने 130 केजी उत्सर्जन किया। तो अब 30, यह जो 30 केजी सरप्लस इन्होंने उत्सर्जन किया, इसकी क्षतिपूर्ति इनको कहां से करना होगा? ये सुनील जी के पास आएंगे और कहेंगे भैया 30 केजी उत्सर्जन का अपना जो कार्बन क्रेडिट है हमको सौंप दो। तो यहाँ पर क्या होगा, बार्गेनिंग होगी, मोलभाव होगा। सुनील जी कहेंगे भैया 30 केजी का हमको 10,000, 20,000, 50,000 डॉलर चाहिए। ये कहेंगे भैया हमारे पास इतना है, जितने में बात बन जाएगी, आपस में क्या करेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे। इससे क्या फायदा हुआ, सुनील जी को एक्स्ट्रा लाभ मिल गया और अमित जी को क्या हुआ कि इनसे ज़्यादा उत्सर्जन हुआ तो इनको क्या करना पड़ रहा है, कार्बन क्रेडिट खरीदना पड़ रहा है, तो इनको ज़्यादा पैसा पे करना होगा। अगली बार अमित जी क्या करेंगे, ज़्यादा उत्सर्जन नहीं करेंगे, क्योंकि फिर से इनको क्या करना होगा, पैसा देना होगा। समझ गए? तो ये चीज़ यहां पर होता है। तो इसमें क्या हो रहा है, जिसके पास कार्बन का क्रेडिट का सरप्लस है वह बेचकर लाभ प्राप्त करेगा, और जो ज्यादा कार्बन का उत्सर्जन कर रहा है वह उसको घाटा होगा। इसके विपरीत जब कोई इकाई निर्धारित मात्रा से ज्यादा कार्बन का उत्सर्जन करती है तो उसे कार्बन डेबिट कहा जाता है, और कार्बन डेबिट को क्या करना होता है, कार्बन क्रेडिट खरीद कर उसको सरप्लस करना होता है, उसको बराबर करना होता है। कार-, कार्बन बाजार के अंतर्गत कार्बन डेबिट वाली इकाई कार्बन क्रेडिट वाली इकाई से, से एक निश्चित मूल्य प्रदान कर कार्बन क्रेडिट खरीद सकती है, जिससे वह अपनी इकाई का परिचालन बिना किसी कानूनी झंझट के जारी रखे। जैसे कि यहाँ पर हमने कहा सुनील को भी 100 केजी उत्सर्जन करना था, अमित को भी 100 केजी करना था, अमित ने कर दिया 130 केजी उत्सर्जन। तो आप कहेंगे कि सर ये क्यों खरीदें, कौन चेक करने जा रहा है? तो दरअसल इन्होंने 130 केजी का उत्सर्जन किया, अर्थात 30 केजी सरप्लस का किया। तो अगर क्या होगा, ये कार्बन क्रेडिट नहीं खरीदेंगे तो अगले साल इनको उत्सर्जन का अधिकार कितना मिलेगा, 70 केजी। और यह क्या होगा, धीरे धीरे समय के अनुसार कम होता जाएगा। 30 केजी कहाँ कट गया इनका, यहां पर कट गया। तो सोचिए अमित जी ने इनको अपनी, इन्होंने ऊर्जा की कटौती करने का प्रयास किया, तब भी 130 केजी इन्होंने उत्सर्जन किया, तो 70 केजी में तो काम चलेगा नहीं, तो इन पर क्या होगा, कानूनी कार्रवाई होने लगेगी, अर्थात इनके उत्सर्जन की मात्रा समय के साथ घटाई जाएगी। तो ये क्या करेंगे, अपने आप फिर पेनाल्टी इनको पे करना होगा। तो इस तरह से कार्बन क्रेडिट क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। वस्तुतः इस कार्बन बाजार की उपलब्धता से लोग व इकाई कार्बन उत्सर्जन को न्यून करने के लिए प्रेरित होंगे। जैसे अमित जी हैं, भैया उनको लग रहा है कि हम अब पैसा बार-बार देना पड़ रहा है, तो उनके लिए दबाव होगा कि आप क्या करो, कम उत्सर्जन करो। सुनील जी के लिए क्या लाभ होगा कि उनको तो फायदा हो रहा है, हम कम उत्सर्जन कर रहे हैं, लोग हमसे कार्बन क्रेडिट खरीद के पैसा दे रहे हैं, तो इससे क्या होगा, दोनों लोगों को लाभ होगा।
देख, तो यहाँ पर क्या हुआ कि उत्सर्जन को न्यून करने के लिए लोग प्रेरित होंगे, जिससे उन्हें मौद्रिक लाभ प्राप्त हो सकेगा। राष्ट्रीय स्तर पर कम उत्सर्जन ऊर्जा की खपत को क्या करेगा, कम करेगा। अर्थात जब राष्ट्रीय स्तर पर हम कम उत्सर्जन करेंगे तो राष्ट्र के स्तर पर हमारे पास कार्बन क्रेडिट काफी ज्यादा होगा और इसको बेचकर हम प्राप्त लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो मेरी कंपनी है कम कार्बन का उत्सर्जन करती है, मेरे पास कार्बन क्रेडिट है, मैं भारत की किसी कंपनी को बेच सकता हूँ, विश्व की किसी कंपनी को बेच सकता हूँ। ये क्या हुआ, मुझे लाभ ही लाभ मिल रहा है, ठीक है। कुल मिलाकर ऐसा कहा जा सकता है कि इस अधिनियम का प्रमुख लाभ जो है कि समग्र रूप से सभी क्षेत्रों में ऊर्जा दक्षता व नवीकरणीय स्वच्छ ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देगा और जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को क्या करेगा, कम करेगा, जिससे कम प्रदूषण हमारे वायुमंडल में चाहेंगे। तो दोनों को फायदा होगा, दोनों को फायदा होगा। जो ज्यादा उत्सर्जन करेगा उसके लिए क्या है कि भैया आप ज्यादा दंड दो, और जो कम उत्सर्जन कर रहा है वो अपना कार्बन क्रेडिट बेचकर लाभ प्राप्त करे। यह मैकेनिज्म जब चलने लगेगा तो सब लोग क्या करेंगे, कम से कम उत्सर्जन करने का प्रयास करेंगे। और ये तभी संभव होगा जब लोग क्या करें, नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत का प्रयोग करें, जीवाश्म का प्रयोग ना करें, क्योंकि जीवाश्म में तो कार्बन है। तो क्या होगा, धीरे धीरे हम नवीकरणीय ऊर्जा की ओर बढ़ जाएंगे। इससे फायदा ये होगा कि भारत के द्वारा जो टोटल उत्सर्जन किया जाता है उसमें भारी कटौती हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। 2001 का ऊर्जा संरक्षण अधिनियम के प्रावधान, उद्योगों और व्यावसायिक इकाइयों के लिए ऊर्जा संरक्षण खपत मानकों का निर्धारण क्या होगा, आवासीय परिसर इसमें शामिल नहीं। अर्थात जो 2001 का अधिनियम था इसमें क्या था, उद्योग और व्यावसायिक इकाइयों के लिए ऊर्जा संरक्षण के मानक तय किए गए थे कि भैया आपकी मशीनें कैसे होंगी, जल का संरक्षण कैसे करेंगे, कौन सा आप ऊर्जा का विकल्प कोयला यूज कर सकते हैं या प्राकृतिक गैस यूज कर सकते हैं या फिर आप पेट्रोल और डीजल यूज कर सकते हैं, सब चीज़ों के प्रावधान थे। लेकिन हमारे घरेलू आवासीय क्षेत्रों के लिए क्या था, इसके लिए कोई मानक नहीं था। अब उसके लिए भी वर्ष 2021 के अधिनियम वाले से हमारे घरों के लिए भी मानक तय किए जा सकते हैं। एसी, फ्रिज जैसे उपकरणों के लिए ऊर्जा दक्षता मानक का निर्धारण अब जो है कि प्रभावी तरीके से किया जाए। जैसे अभी आप मार्केट में जाते हैं तो आप जब मार्केट में जाते हैं तो आपके पास विकल्प रहता है, आप एक स्टार वाली एसी खरीद सकते हैं, दो स्टार वाली खरीद सकते हैं, लेकिन एक स्टार दो वाली स्टार वाली बिजली ज़्यादा खाती हैं। तो सरकार आने वाले समय मानक तय कर सकती है कि भैया कम से कम फोर स्टार की एसी आपको लेनी है, जिससे ऊर्जा की खपत क्या हो, कम हो।
क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा बचाने के लिए कुशल प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए बीईई अर्थात ब्यूरो ऑफ एनर्जी इफिशिएंसी ऊर्जा दक्षता को बढ़ाने का क्या करेगा, प्रावधान करेगा। इसका क्या मतलब है कि जो बीईए है, ये जो संस्था है, ये संस्था और जो है इफेक्टिव तरीके से हर उस क्षेत्र पर ये काम करेगी, हर उस टेक्नोलॉजी को यह मॉनिटर करेगी जिससे उत्सर्जन होता है, और जहां पर भी उत्सर्जन इसको ज़्यादा होता दिखाई देगा उसके लिए क्या करेगी, गाइडलाइंस जारी करेगी। अर्थात ये जो ब्यूरो है एक स्टैंडर्ड फिक्स करेगा, चाहे वह हमारा पंखा हो, कूलर हो, एसी हो, फ्रिज हो, गाड़ी हो, हवाई जहाज हो, कुछ भी हो। तो उससे क्या होगा, सभी स्थानों पर ऊर्जा की जो इफिशियंसी है वह बढ़ सकेगी। बीई द्वारा स्टार रेटिंग व एलईडी बल्ब का प्रचलन में काफ़ी बढ़ोतरी। तो जैसे आपने देखा है कि अब हम लोग एसी लेने जाते हैं तो हम क्या करते हैं, स्टार रेटिंग जो देखते हैं, वो स्टार रेटिंग कहाँ से आया, इसी से आया। एलईडी बल्ब को बढ़ावा देने का कॉन्सेप्ट या उसका प्रचलन इसके वजह से ही बढ़ा है। तो देखिए बीई के विषय में भी यहाँ पर टीम ने इनपुट्स डाल दिया है। मार्च 2002 में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के तहत इसका क्या हुआ था, गठन हुआ था। यह जो ब्यूरो है विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है, ऊर्जा संरक्षण को बढ़ावा देने संबंधी कार्यक्रम को निर्धारित करता है। 2010 से इसके अंतर्गत स्टार रेटिंग का प्रावधान किया गया है। एसी, फ्रिज, रंगीन टीवी, गीजर, एलईडी बल्ब, है ना, बहुत सी चीज़ों का यह स्टार रेटिंग देती है। कार्बन बाजार का यह क्या कर रही है, एक वैश्विक परिदृश्य भी निर्माण कर रही है। स्वाभाविक है कि जब हम कार्बन का उत्सर्जन कम करेंगे तो आने वाले समय में भारत के, के पास क्या होगा, कार्बन क्रेडिट का सरप्लस होगा। अभी जो कार्बन क्रेडिट है ना, इसका अगर अंतर्राष्ट्रीय ओरिजिन देखें तो यह निकल कर आता है क्योटो प्रोटोकॉल से। क्योटो प्रोटोकॉल से। बच्चों देखो, तबीयत ठीक नहीं है इसलिए थोड़ा सा साइड में होके बैठ गया हूँ, साफ साफ बता रहा हूँ तो भागना मत, है ना। तो अब देखिए कहाँ से आया, पढ़ रहे हैं ना, समझ में आया कि नहीं? यहाँ तक, यहाँ तक समझ में आया कि नहीं? कमेंट देख रहा हूँ, बताइए, आपके कमेंट देख रहा हूँ, बताइए यहाँ तक समझ में आया कि नहीं? शमशाद हुसैन सर, ये टॉपिक यूपीएससी, यूपीएससी इससे में आ सकता है? हाँ बिल्कुल आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है।
एक स्टूडेंट कह रहे हैं सर सोलर पैनल से भारत जो है बिजली का तो प्रोडक्शन कर रहा है, लेकिन जब बिज यह सोलर पैनल दस साल बाद ख़राब हो जाएंगे आ, होगा ये भी खर्चा बढ़ेगा। नहीं, इतना खर्चा नहीं बढ़ेगा जितना हम कार्बन का उत्सर्जन कर रहे हैं। खर्चा बढ़ेगा लेकिन उसकी तुलना में काफ़ी कम होगा, ठीक है। कुछ लोगों का तो कम जो कमेंट है ना वह बहुत ही अलग लेवल का है, क्या किया जाए ऐसे लोगों को। चलिए यहाँ पर आता है क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो क्या है? एक शहर है। कहाँ का शहर है? जापान का। तो जापान के क्योटो शहर में एक बैठक हुई थी वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में, और यहाँ पर यह निर्णय लिया गया कि कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में हमें क्या करना होगा, कमी लानी होगी। क्यों कमी लानी होगी? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक ग्रीन हाउस गैस है, और ये जो ग्रीन हाउस गैस है ये वायुमंडल को गर्म कर रही है। तो ग्रीन हाउस गैसों की उत्सर्जन में कटौती करने के लिए कई प्रयास हुए। उन प्रयासों में से ये आपका एक क्योटो प्रोटोकॉल है। इसका उद्देश्य ये है कि जो ग्लोबल वार्मिंग की समस्या, क्लाइमेट चेंज की समस्या हो रही है, इसको रोका जाए। ये तभी संभव है जब हम क्या करेंगे, ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन कम करेंगे। और ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन तभी कम होगा जब हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग करें, जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग हम क्या करें, कम करें। यह जो प्रोटोकॉल है ये 16 फरवरी 2005 से क्या हुआ, लागू हुआ। इसके अंतर्गत यह प्रावधान था किया गया कि विकसित देश अपना कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कमी लाएंगे। अर्थात विकसित देशों से कहा गया कि भैया आप जितना कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर रहे हो आप उसको कम करो। विकासशील व अन्य देशों के लिए कार्बन उत्सर्जन संबंधी लक्ष्य निर्धारित तो नहीं किया गया, लेकिन ऐसा कहा गया कि ये देश कार्बन उत्सर्जन में कमी लाकर कार्बन क्रेडिट प्राप्त कर सकते हैं, जिसे विकसित या अन्य देशों को बेचकर ये क्या करेंगे, मौद्रिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि विकसित देश जैसे अमेरिका है, जापान है, यूरोप के देश हैं, इनसे कहा गया कि देखो भैया आप सब लोग मिलकर, मान लो ये देश हैं, ठीक है, ये देशों का एक बंडल विकसित देश, सबसे इनको सबको कह दिया गया, सबका जितना उत्सर्जन कर रहे हैं उसके हिसाब से इनको कह दिया गया कि आप 100 केजी करोगे, इनको कह दिया गया 50 उस केजी कर सकते हो, इसको कह दिया गया 200 केजी, सबको जितना उत्सर्जन कर रहे हैं उसके कुछ पैमानों के आधार पर इनसे कहा गया कि आप इतना उत्सर्जन कर सकते हो। विकासशील देशों से ऐसा कुछ नहीं कहा गया।
और इनसे ये कहा गया कि अगर आपको ये जो जितनी मात्रा बताई जा रही है इससे अधिक मात्रा का अगर उत्सर्जन करोगे आप तो आपको क्या करना होगा, कार्बन क्रेडिट खरीदना होगा। कार्बन क्रेडिट कहाँ से खरीदोगे? विकासशील देशों से। और विकासशील देश जब उत्सर्जन कम करेंगे तो यहाँ पर जो देश ज़्यादा उत्सर्जन कर रहे हैं वो विकासशील देशों के पास आएंगे, और विकासशील देश अपने उत्सर्जन के हिस्से में से, जैसे भारत को मान लेते हैं, भारत को आ, भारत को पहली बात तो विकासशील देश है, इसको ये अभी तक नहीं कहा गया कि आपको 100 केजी करना है, 200 केजी, लेकिन फिर भी मान लेते हैं। मान लो भारत क्या कर सकता था, एक साल में भारत ने एस्टिमेट लगाया कि हम 100 केजी कार्बन का उत्सर्जन कर सकते हैं, लेकिन भारत ने कहा कि हम इसको और कम करेंगे, और भारत ने क्या किया, 70 केजी कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण, उत्सर्जन किया, 30 केजी का उत्सर्जन इन्होंने नहीं किया। तो इसको क्या कर सकते हैं, ये बेच सकते हैं। मान लो इस 200 वाले ने क्या किया, उत्सर्जन कर दिया 250 केजी का, तो क्या होगा, 30 केजी यहां से प्राप्त कर लेगा। ऐसे ही भारत के जैसे किसी अन्य देश से वो क्या करेगा, कार्बन क्रेडिट खरीद सकता है। तो यहां से क्या हुआ, एक कार्बन बाजार का एक कॉन्सेप्ट निकल के आया। शुरुआत में कार्बन बाजार की यह अवधारणा काफी लोकप्रिय जो है कि रही, लेकिन कार्बन मांग में कमी का के कारण इसका बाजार धीरे-धीरे कमजोर होता गया। लेकिन इसी में जब आता है पेरिस समझौता, तो पेरिस समझौते में क्या, क्या कहा गया कि भैया अब कार्बन उत्सर्जन को लेकर थोड़ा सा सख्त हमें होना पड़ेगा। हर देश को यह सोचना होगा कि अगर वह इसी तरह से उत्सर्जन करता रहा तो आने वाला तो फ्यूचर हमारा काफ़ी घातक है। इसलिए यहाँ पर कहा गया कि नहीं, अब आपको उत्सर्जन में कटौती करनी होगी। तो यहाँ से पेरिस समझौते के बाद फिर से ये जो कार्बन बाजार का पूरा ट्रेंड है वह काफ़ी विकसित हुआ है, और आज के समय में कई देशों में कार्बन बाजार है, अर्थात कार्बन की ट्रेडिंग होती है। अमेरिका में होती है, यूरोप के देशों में होती है। उसमें कंपनियां, एक कंपनी क्या करती है, जिसके पास कार्बन क्रेडिट होता है वो कार्बन डेबिट वाली कंपनी को अपना क्या करती है, क्रेडिट बेचती है। तो पेरिस समझौता, जिसे C O P twenty eight, C O P twenty one के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर यह कहा गया इस समझौता कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में कमी लाने से संबंधित है। और यहाँ पर भी यह कहा गया कि कार्बन के उत्सर्जन को हर तरीके से कम किया जाए, और उसमें कार्बन बाजार का कॉन्सेप्ट भी निकला। यूरोप, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के व्यापार से संबंधित उत्सर्जन व्यापार योजना लागू है, जिसके अंतर्गत अधिक कार्बन डाई उत्सर्जन करने वाली इकाइयां कार्बन क्रेडिट वाली इकाइयों से कार्बन क्रेडिट कार्बन क्रेडिट वाली इकाइयों से कार्बन का व्यापार प्राप्त करते हैं। अर्थात यूरोप ने कह रखा है कि भैया सभी कंपनियों को उन्होंने कह दिया कि तुम इतना उत्सर्जन कर सकते हो, तुम इतना, तुम इतना, और कोई भी ज़्यादा उत्सर्जन कर रहा है तो उसको क्या करना होगा, कार्बन क्रेडिट प्राप्त करने वाला। इसके अलावा चीन और विश्व के अन्य देशों में भी कार्बन बाजार काम कर रहा है। भारत में भी एक ऐसा कंपटीशन क्रिएट किया जा सकता है हर कंपनी के बीच में, सभी कंपनियों से कह दिया जाए कि भैया तुम इतना उत्सर्जन कर सकते हो, तुम इतना कर सकते हो, एक पैमाना एक मानक बनाकर जो ज़्यादा उत्सर्जन करे उससे कहो कि भैया कार्बन क्रेडिट खरीदो, ठीक है। भारत में भी बीई के अंतर्गत पैट स्कीम है, अर्थात परफॉर्म, अचीव एंड ट्रेड। इसमें क्या होता है, परफॉर्म का मतलब क्या होता है कि आप क्या कीजिए, ऐसा परफॉर्म कीजिए जिससे आपके द्वारा कार्बन का उत्सर्जन कम हो, ठीक है। फिर कार्बन का उत्सर्जन जब कम होगा तो आप क्या अचीव करेंगे, आप अचीव करेंगे कार्बन क्रेडिट। आप क्या करेंगे, कार्बन क्रेडिट अचीव करेंगे। फिर उस कार्बन क्रेडिट को क्या कर दीजिए, बेच दीजिए। फिर क्या कीजिए, आप उस कार्बन क्रेडिट को बेच दीजिए। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, हर व्यक्ति कम उत्सर्जन कर, करके, अर्थात कम उत्सर्जन का परफॉर्म करके कार्बन क्रेडिट अचीव करेगा और उसको बेचकर वह क्या करेगा, लाभ प्राप्त करेगा। तो आने वाले समय में हमारी जितनी भी इकाइयां हैं घरेलू क्षेत्र में, आने वाले समय में भी हो सकता है कि आप, आप क्या करें, कार्बन का उत्सर्जन कम करें। आप घर पे खूब ढेर सारे पेड़ लगा लीजिए, दिन में क्या करिए, पंखा बंद कर लीजिए, पेड़ के नीचे बैठे रहिए, है ना, पड़ोसी के हालचाल भी पूछते रहिए, पता करते रहिए। और वो क्या करेंगे, एसी में बैठे रहेंगे, फिर उनसे कहिए कि कार्बन क्रेडिट चाहिए, पैसा दे दो, कार्बन क्रेडिट ले लो। तो ये चीज़ें भविष्य में हमारे यहाँ पर हो सकती हैं, ठीक है। तो यह जो अधिनियम है, नया जो अधिनियम 2021 का, इसमें भारतीय कार्बन बाजार यूरोपीय देशों की योजना उत्सर्जन व्यापार जैसा ही लागू होगा, ठीक है। तो ये हमारा कार्बन। अब देखिए कुछ फैक्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। भारत में कुल प्रमुख ऊर्जा के स्रोत है, तो हम जितनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं उसमें 63% ऊर्जा किससे था, तापीय ऊर्जा, ऊर्जा अर्थात थर्मल एनर्जी, और ये किससे बनती है, कोयला से। नाभिकीय एनर्जी लगभग है, ये इसका ये परसेंटेज लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये जितने फैक्ट्स हैं ये सब फैक्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये टीम ने यहाँ पर डाल दिया है। चलिए, भारत द्वारा नवीकरणीय या स्वच्छ ऊर्जा में वृद्धि से संबंधित योजनाएं और प्रयास भी देख लीजिए, इससे क्या रहेगा आपको पता रहेगा। तो अभी तो देखिए, सबसे पहले अभी हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने सीओपी 26 के अंतर्गत एक पंचामृत की अवधारणा को सामने रखा। पंचामृत का मतलब पांच घोषणाएं की, और इन घोषणाओं का उद्देश्य है कि भारत क्या करेगा, 2070 तक नेट जीरो, नेट जीरो का टारगेट प्राप्त करेगा। नेट जीरो का मतलब 2070 में, 2070 में अगर हम 100 केजी कार्बन का उत्सर्जन कर रहे हैं तो 100 केजी कार्बन का हम एब्जॉर्प्शन भी करेंगे। हम क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन कर रहे हैं। तो समय के साथ भारत क्या करता जाएगा, अपने उत्सर्जन को कम करता जाएगा और जितना उत्सर्जन करेगा उसको अवशोषण कर लेगा। तो वायुमंडल में क्या हुआ, सरप्लस कार्बन क्या होगा, जीरो रहेगा। तो 2070 तक टारगेट रखा है भारत ने। ये घोषणाएं हैं, इन घोषणाओं को प्राप्त करने के लिए कई हमारी योजनाएं चल रही हैं। भारत ने कहा है 2030 तक ऊर्जा जीवाश्म रहित स्रोतों से 2030 तक 40 प्रतिशत, यहाँ आप देख सकते हैं 2030 तक 40 प्रतिशत जो हम ऊर्जा प्राप्त करेंगे वह नवीकरणीय और स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों से। इसका क्या मतलब है कि अभी जो ऊर्जा हम बड़ी मात्रा में किससे, कोयले से प्राप्त कर रहे हैं, 2030 तक हम 40 प्रतिशत ऊर्जा नवीकरणीय, अर्थात ये विंड एनर्जी हो सकता है, सोलर एनर्जी हो सकता है, है ना, ये अन्य एनर्जी के स्रोत हो सकते हैं, उससे प्राप्त करेंगे। अगला है पंचामृत में पांच घोषणा की गई, पहला ये रहा। दूसरा क्या है, दूसरा है 2030 तक हम गैर जीवाश्म ऊर्जा स्रोतों से क्या करेंगे, पचास पांच सौ गीगावाट ऊर्जा प्राप्त करें। गैर जीवाश्म का मतलब नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से हम कितना ऊर्जा प्राप्त कर पा रहे होंगे, 500 गीगावाट। तीसरा घोषणा क्या है, 2030 तक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में हम एक अरब टन की कमी लाएंगे। तो यह जो हम कार्बन डाइऑक्साइड में एक अरब टन का उत्सर्जन लाएंगे, यह क्या होगा, हमारे लिए कार्बन क्रेडिट होगा। अगला घोषणा क्या है, 2030 तक कार्बन इंटेंसिटी को 45% तक कम करना। कार्बन इंटेंसिटी का मतलब क्या है कि कार्बन का उत्सर्जन जो हम करते हैं उसमें 45% कटौती। इसका मतलब अगर आज हम जो गाड़ी यूज करते हैं उससे कार्बन का उत्सर्जन, या आज जो हम एसी यूज करते हैं, आज जिस तरह से हम घरों को ठंडा और गर्म करते हैं उससे जितना हम उत्सर्जन कर रहे हैं उसकी तुलना में हम 45% तक कम क्या करेंगे, ऊर्जा का उत्सर्जन करेंगे। कब, 2030 तक, आने वाले कुछ ही 2070 तक नेट जीरो को हम क्या करेंगे, प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो ये घोषणाएं की गई। योजना कौन सी चल रहा है, तो देखिए बहुत सी योजनाएं हम लोगों ने चला रखी है। जैसे 2010 में नेशनल सोलर मिशन हम लोगों ने चला रखा है, इसके विषय में फैक्ट लिखे हुए हैं। ठीक है, और हम लोगों ने बहुत बड़े-बड़े सोलर पैनल लगा रखे हैं, इसका है। हम लोगों ने क्या किया है, उज्ज्वला भारत योजना चला रखा है, इसके तहत हम लोग क्या कर रहे हैं, अपने जो है कि टारगेट्स को, अपने कार्बन के उत्सर्जन को कम कर रहे हैं। ये सभी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, और भारत जो है कि स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा दे रहा है। स्वच्छ ऊर्जा का मतलब हम ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा दे रहे हैं। अगर हमारे यहाँ पर कोई कंपनी आ रही है जो क्या करेगी, विंड एनर्जी को प्रमोट करेगी, सोलर एनर्जी को प्रमोट करेगी, या फिर ओटेक एनर्जी जो होती है, है ना, ज़मीन के अंदर की जो एनर्जी होती है उसका प्रयोग करें, उसमें हम बढ़ावा दे रहे हैं। इसके अलावा हम गोवर्धन योजना चला रहे हैं, ये क्या है, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, हरित हाइड्रोजन नीति 2022 पर हम काम कर रहे हैं। ये हाई, ग्रीन हाइड्रोजन नीति क्या है, सब लिखा हुआ। तो बच्चों तबीयत ठीक नहीं है तो है ना, तो आज इतना ही रखते हैं, इसके आगे की चीज़ों को हम लोग कल कवर कर लेंगे, ठीक है। ये टॉपिक बचे हुए रह गए, काफ़ी ज़्यादा है, देखो टॉपिक बड़ा था, क्या कर सकते हैं हम, समय तो आपका बर्बाद हमने किया नहीं। ये मेरा रेफरल कोड है, आप इस रेफरल कोड को यूज करके जब आप एडमिशन लेंगे तो इससे क्या होगा, आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस मिलेगा। तो आपको जब भी कोई कोर्स लेना हो टेलीग्राम पर आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए यूपी ये तो हो चुका है, आ, जो है कि कॉम्बैट का आयोजन होना था। रोड टू लबासना, इसको आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये टेस्ट सीरीज है, इस टेस्ट सीरीज को भी प्राप्त कर सकते हैं आप इस कोड के माध्यम से। डाउट दरबार का आयोजन होता है, इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसी कोड के माध्यम से, ठीक है। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए थैंक यू सो मच।